मैं सोक्ष मुवतन में फरिष्टा के स्वरूप में बाबा मम्मा की समक्ष उपस्थित हूँ मम्मा बाबा के रूहानी नैन से निकलने वाली प्रकाश मैं अमरित धारा मुझ फरिष्टे को आनन्द विभोर कर रही है अब मैं फरिष्टा मम्मा बाबा से प्रतिज्या कर रहाँ मम्मा जैसे आप मर्यादाओं में सदा एक्विरेट रही ऐसे मैं भी सदा मर्यादा पुर्षोत्तम बनकर इश्वरिये मर्यादाओं का मान बढ़ाऊंगा जैसे आपकी स्थिते नचूरल देही अभिमानी थी ऐसे मैं भी देहभान का त्याग करते हुए देही अभिमानी अवस्था को नचूरल बनाऊंगा जैसे आपकी चलन से बाबा के गुण और कर्म दिखाई देते थे ऐसे मैं भी आपके विशेश्टाओं को धारन करते हुए अपनी चलन से बाबा के गुण और कर्म को प्रत्यक्ष करूंगा आपका कहना था बाबा जो हमें सिखा रहे हैं वही हमारे से दिखाई दे प्यारी ममा आपके ऐसे महान विशारों को आत्म साथ करते हुए पुराने स्वभाव संसकार के वश होकर ऐसा कोई भी कर्म अपनी कर्मेंद्रियों से नहीं होने दूँगा जिससे मैं पापका भागी बनूँ ममा मैं सदा मर्यादाओं में अक्यूरेट रहुँगा अपनी स्थिती को नेचुरल देही अभिमानी बनाऊंगा अपनी चलन से बाबा के गुण और कर्म को प्रत्यक्ष करूँगा बाबा जो हमें सिखा रहे हैं वही हमारे से दिखाई दे ऐसा पुर्शार्थ करूँगा ममा बाबा मेरी पृतिग्या से प्रसन होकर वर्दान दे रहे हैं मर्यादा पुर्शोतम भव देही अभिमानी भव कर्मिन्रिय जीत भव मैं इन वर्दानों से भरपूर होकर स्वयम को शक्तिशाली अनुभो कर रहा हूँ मैं ममा बाबा का दिल से धन्यवाद कर रहा हूँ धन्यवाद ममा धन्यवाद बाबा किन शब्दों में मैं आपका धन्यवाद करू धन्यवाद करू धन्यवाद कर रहा हूँ धन्यवाद कर रहा हूँ धन्यवाद अज्वाद धन्यवाद धन्यवाद भ्याद धन्यवाद झाल